अगर आप एक सेफेस्ट SUV चाहते हैं तो Mahindra XUV300 एक बढ़िया ऑप्शन बन जाता है, जिसका प्राइस स्टार्ट होता है आठ लाख इकतालीस हज़ार रुपये से और चला जाता है तकरीबन चौदह लाख रुपए तक। तो आज हम बात करेंगे, अगर आप Mahindra XUV300 लेने का प्लान कर रहे हैं तो उससे पहले आपके दिमाग में आ रहा होगा कि कलर कौन सा बाय करें। तो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Mahindra XUV300 के सभी कलर वेरिएंट्स के बारे में और आपको मैं बताऊंगा कि बेस्ट कलर कौन सा होगा, कौन सा आपको अच्छी रीसेल वैल्यू देगा। तो चलिए वीडियो को जल्दी से शुरू करते हैं। तो अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसी वीडियोस देखने के लिए। तो दोस्तों Mahindra XUV300 में तकरीबन छः कलर आते हैं, जिनमें से दो डुअल टोन भी हैं। तो पहला कलर है एक्वा मैरीन, जिसे हम फॉरेस्ट ग्रीन कलर भी कह देते हैं। कुछ कंपनियों ने फॉरेस्ट ग्रीन कलर के नाम से इसे लॉन्च किया है और ये अगर आप रोड पे देखेंगे तो रोड के पे काफ़ी अच्छा कलर लगता है। अगर आप पुराने कलर नहीं लेना चाहते, जैसे कि ब्लैक, वाइट, ग्रे वगैरह नहीं लेना चाहते, एक बढ़िया अलग सा कलर लेना चाहते हैं तो आप इस कलर की तरफ भी जा सकते हैं। रोड पे भी काफ़ी अच्छा लगता है और लोगों की नज़र जाती है इस कलर पे, और इस गाड़ी में ये कलर काफ़ी अच्छा लगता है। मैंने काफ़ी गाड़ियाँ देखी हैं XUV300 की इस कलर में, जो कि मुझे तो काफ़ी अच्छी लगी हैं। अगर आप मेंटेनेंस की बात करें तो मेंटेनेंस वगैरह भी इस कलर की बहुत कम है। धूल मिट्टी का तो पता नहीं चलता, बाकी स्क्रैचेस वगैरह के लिए तो आपको ध्यान रखना ही पड़ेगा, क्योंकि ये डार्क कलर है तो स्क्रैचेस वगैरह आसानी से दिख जाएंगे। दोस्तों दूसरा कलर है डिसैट सिल्वर। डिसैट सिल्वर ये सिल्वर कलर ही है, लेकिन सिल्वर से थोड़ा सा ये डार्क है, इसीलिए इसे डिसैट सिल्वर नाम दिया गया है। इस कलर में XUV300 बहुत कम सेल हुई है। वैसे तो ये कलर बाकी गाड़ियों में बहुत ज़्यादा पसंद किया जाता है, ख़ास करके हैचबैक में या फिर बड़ी SUV में या फिर MUV में, जैसे कि इनोवा क्रिस्टा वगैरह में। अगर आप चाहते हैं कि ग्रे कलर हो, सालों साल ऐसा रहे, रीसेल वैल्यू भी अच्छी मिल जाए, तो आप इस कलर की तरफ भी जा सकते हैं। ये कलर मेंटेनेंस बहुत कम मांगता है और धूल मिट्टी का भी पता नहीं चलता। इससे अगला कलर है नेपोली ब्लैक। दोस्तों ब्लैक कलर में महिंद्रा की गाड़ियाँ ऑलरेडी बहुत अच्छी लगती हैं, खास करके स्कॉर्पियो और XUV300 भी कोई कम नहीं है। XUV300 भी ब्लैक कलर में काफ़ी अच्छी लगती हैं। अगर आप ब्लैक कलर के शौकीन हैं तो ये कलर भी बाय कर सकते हैं, बस कुछ शर्तें हैं। आपको रीसेल वैल्यू बहुत कम मिलेगी as compare to other colours. दूसरा, इसकी मेंटेनेंस बहुत आपको रखनी पड़ेगी, धूल मिट्टी से बहुत बचाना पड़ेगा, रोज़ साफ़ करनी पड़ेगी। बाकी ये रोड पे काफ़ी अच्छी लगती है, काफ़ी बढ़िया लगती है ब्लैक कलर में। अगला कलर है पर्ल वाइट। अगर आपको कोई कलर पसंद नहीं आ रहा तो आप वाइट कलर की तरफ भी जा सकते हैं। वाइट कलर वैसे ही SUVs में काफ़ी अच्छा लगता है। इसमें ब्लैक कंटेंट गाड़ी में काफ़ी ज़्यादा है, जैसे ब्लैक एयर डैम देखने को मिल जाता है और क्लैडिंग वगैरह भी ब्लैक कलर की है, तो वाइट कलर काफ़ी अच्छा लगता है इस गाड़ी में भी। तो आप वाइट कलर की तरफ भी जा सकते हैं। एक तो रीसेल वैल्यू भी अच्छी मिल जाती है और सालों साल एक जैसा ही रहता है। अगर आप रेड कलर के शौकीन हैं तो रेड कलर भी इस गाड़ी में काफ़ी अच्छा लगता है। रेड कलर की भी यही ब्लैक वाली ही बातें हैं कि मेंटेनेंस ज़्यादा रखनी पड़ती है, रीसेल वैल्यू नहीं मिलती, धूल मिट्टी का बहुत ज़्यादा पता चलता है, रोज़ साफ़ करनी पड़ती है। बाकी ये कलर रेड जो है महिंद्रा का काफ़ी अच्छा है, काफ़ी आई कैची है, तो आप इस कलर की तरफ भी जा सकते हैं अगर आपको रेड कलर पसंद है तो। इससे अगला जो लास्ट कलर है वो है गलेक्सी ग्रे। अगर आपको ग्रे पसंद नहीं है, फॉरेस्ट ग्रे नहीं पसंद नहीं है, तो आप इस कलर की तरफ जा सकते हैं, गलेक्सी ग्रे, जिन जो कि डेटोना ग्रे वगैरह के नाम से बाकी गाड़ियों ने लॉन्च किया हुआ है। ये कलर काफ़ी ज़्यादा पसंद किया जाता है। जो लोग ब्लैक तो लेना चाहते हैं लेकिन ब्लैक ले नहीं पाते तो वो इस कलर की तरफ भी जा सकते हैं। ये कलर भी डार्क ग्रे है, मेंटेनेंस वगैरह कम ही मांगता है और धूल मिट्टी का भी ज़्यादा पता नहीं चलता और रीसेल भी आपको ठीक ठाक मिल जाती है। तो ये थे इसमें छः कलर ऑप्शन, बाकी दो डुअल टोन में हैं, लेकिन इसमें जो डुअल टोन आपको मिलेगा रूफ वाइट मिलेगी। एक तो आपको एक्वा मरीन के साथ आपको वाइट रूफ मिल जाएगी जो आप देख पा रहे हैं, आप देख सकते हैं कि कैसी मिल रही है। ये आपको सिर्फ टॉप वेरिएंट में ही मिलेगी, छोटे वेरिएंट में नहीं मिल पाएगी। दूसरा है कि रेड कलर के साथ आपको वाइट रूफ मिल जाएगी। अलग से डुअल टोन कलर लॉन्च किए हैं, तो आपको कौन सा कलर पसंद आया है कमेंट में ज़रूर लिखिए। तो मिलते हैं नई वीडियो में। Thank you, thank you so much.